हैलो दोस्तों आपका स्वारत है आपके अपने यूटूब चनल फ्यूचर ओल्लाइन क्लासेस में आज हम इस वीडियो में बिहार डियलेड फॉस्ट यर एसीपी को उपर बात करने वाले हैं क्योंकि अभी जो है वर्तमान समय में बिहार डियलेड के एसीपी वन चल रहे हैं जिसमें जो है काफी सारे बच्चों को जो है बहुत सारी चीजों के बारे में प्रोब्लम है बार बार मैसेज आ रहे हैं जिसके डिगार्डिंग जो है मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ इस वीडियो में जो है मैं कच्छाई गति वीडियो के अवलोकन के उपर बात करें कि आपको जो है अवलोकन कैसे तयार करना है किस तरह से आपको टोटल 25 अवलोकन मनाने है तो मैं आपको बता दू कि बहुत सारे बच्चों का कमेंट आड़ा था कि मुझे format नहीं दिया गया है college की दरब से मैं कैसे अवलोकन लिखूं तो मैं आपको बता दू कि देखिया आपको अगर फॉर्मिट नहीं दिया गया है तो आपको अपने अनुसार से जो है या अपने मेंटर से पूछ कर कुछ पॉइंट को नोट कर ले जिसके उपर आप काम करेंगे अगर आपको वो भी नहीं मिल पारा है तो मैं इस वीडियो में बता रहा हूं जो जो पॉइंट बताने वाला उस उस पॉइंट के उपर जो है आप लिखे आपका जो है कछाई गतिविदियो का अवलोकन जो है सही डंग से हो जाएगा तो देखिए सबसे पहले आपको जो है उपर जो है अवलोकन संख्या लिखना है अवलोकन संख्या काने का आर्थ है कि टोटल जो है आपको 25 अवलोकन करने हैं, तो उपर आप अवलोकन संख्या नम्मर लिखेंगे, उसके बाद जो है उसके नीचे लिखेंगे प्रसिक्षू का नाम, यहाँ पर जो है अपना खुदगा नाम लिखना है, फिर यहाँ पर जो है आपको विसाय लिखना है, कौन सा विसाय का अव आपको लिखना है और नीचे आपको पार्ट का नाम भी यहाँ पर लिखना है सबसे पहले आपको यह main काम उपर करना है अब जो भी भावी सिक्षक आप बनने वाली है और जो सामने वाले रियल टीचर जो है कच्छा कच्छ में बच्छों को पढ़ाएंगे आपको उनका style, बोलने का style, बच्चों के बाशित करने का style या पाठ डील करने के style सभी चीज़ों को गौर करेंगे तो तो देखें याँ आपको क्या किया गया है सबसे पहले अपको point में डालना है वर्ग बिवस्था करने का आर्थ है कि बच्चों के बैठने का तरीका भी सही था देखिए कच्छा कच्छ में सबसे पहले क्या है कि वर्ग विबस्था सही रहेगा तभी पढ़ाई हो पाएगा इसलिए जो है सबसे महत्यपून पॉइंट हो जाता है आपका वर्ग विवस्था इसमें जो है अपने मन से जो है आप लिख सकते हैं देखें यहाँ पर लिखा है मैं आपको पढ़के कब बता दू कि बच्चों के बैठने का तरीका भी सही नहीं था वे काफी सोरगुल कर रहे थे चुकि यह पह देपाओ देखिए आपको अब लोकन जो है कच्छा कच में जब पढ़ाई होता है उसके पीछे बैठ कर आपको करना है तो देखिए यह बच्चा जो है डियल लिखा है यह आप जब विद्याले में जाएंगे तो ऐसा नहीं कि आपको कलास दो है अच्छा ही मिलेगा ज्यादा निगेटिव में लिखना है ज्यादा आपको पोजेटिव में लिखना है देखिए यह की लिखा है कि मैं भी पीछे जो है चुपचा बैठी आपने सापाथियों के साथ और जो है अलोकन करना शुरू किया इस तरह से आप वर्ग विवस्था के उपर लिख सकते ह है चाहे तो आप यहां लिख सकते हैं कि वर्ग विवस्था क्या था सु विवस्थित था तो यह भी जो है आप पॉइंट को यहां लिख सकते हैं आप देखें सेकेंड पॉइंट यहां क्या है सेकेंड पॉइंट जो है पार्ट का उद्देश से आप देखिए कि सिक्षक तो अब पाठ का उद्देश से तो होगा कि पाठी किसके लिए पढ़ाना है तो देखे सिक्षक ने बच्चों को बताया कि इस पाठ के माध्यम से सिख सकते हैं कि कैसे तंग अभाव में भी कड़ी मेहनत और सची लगन से जो है अपने जीवन को सफल बना सकते हैं जो यह मतल पाठ के नाइका की तरह जो है काड़ी करने में कठी मेनत करी यह समझ गया आप पाठ का उद्देश बहुत सार हो सकता है किसी चीज में हो सकता है कि समाज के न्याय के बारे में जान सके समाज के अच्छाईयों को जान सके बुराईयों को जान सके इस तरह जो है आपके पा पाट को असानी से पढ़ाने के लिए जो भी सिक्षक होते हैं वो क्या करते हैं टी एलेम का परयोग करते हैं जैसे चाट पेपर डस्टर बोर्ड या बहु सेरा का मौडल का उपयोग करेंगे ताकि बच्चे जो है उस चीत्र को उस चाट पेपर को या उस मौडल को देखकर उस पाट के असानी से भाव को समस़ मौडल को लिए तो आप लिख सकते हैं कि सिक्षक महधें पढ़ाने के लिए जो आपका सहायक समागरी है उसका पढ़योग किया शुक्षां समागरी लिखेंगे ये भी सही है मालने कीकि अच्छा कछ में कोई सिक्षक पढ़ा रहा है तो किस वीधी ते से पढ़ा है एगर कहानी है आकविता है तो नाटाखो रोल प्रक्प्ले मेथड़ हो या समवाद वीधी हो व्याक्या विदी हो तो बेखें लेक्चर मेथड है विक्यान वीदी के द्वारा जो है यहां आपर बताया जा रहा है फिर देखें आपर activity का परयोग किया गया कि नहीं किया गया देखें इस पार्ट को पढ़ाने के दौरान activity का परयोग किया गया कि नहीं किया गया यह भी आप लिख सकते हैं जैसे यहां द उस तक को पढ़ा रहे थे ताकि बच्चे के अंदर जो है पढ़ने का कौसल विखास हो कठिन से कठिन जो भी उचारन सब दोते हैं उसे ना उचारन कर पाए तो वो उचारन करने में साहता कर रहे थे तो यह हो गया फिर आपको जो है यहाँ पर जो है छात्र क्रिया सेल यह जो है महत्यपून पॉइंट है इसमें देखे का लिखावा है कि बच्चे द्वारा जो है पठन काड़े किया जा रहा था जिसे बच्चे काफी उससाहित थे और कुछ बच्चे भैरीत भी दिख रहे थे यह कहानी जो है सची घटना प्रधारी थे जिसे बच्चे इस कहान है उसे और निखारता है जिसे नहीं आता है उसे सीखाता है तो यह भी छात्र अंतर किरिया जो है किया गया फिर देखें आपर सिक्चक किरिया सिलता सिक्चक के द्वारा क्या कारे किया गया तो देखिए बच्चों से पाट का वाचन करवाया जा रहा था कठीन सब्दों क को बोलकर परसानिया आ रही थी, जिसके शिक्षक मौध जो है, इस पस्ट और सही बता रहे थे, सबी बच्चे लिख रहे थे, और इनका भी घुम-घुम कर अवलोकन कर रहे थे, कहाने का रहे थे कि सिक्षक के जो किरिया था, कि सभी बच्चों से बुष्टक पढ़ाई जो भी कठीन वहां सब दा रहे थे उसी जो है वह बोलकर लिखकर बच्चों को बता रहे थे तो यह सिक्षक के लिए सिलता हो गया या किसी प्रश्ण भी थे उसका भी उत्तर दे रहे थे यह से बाते जो है अप लिख सकते हैं फि इसे बच्चे के अंदर का डर जो है खतम हो रहा था। सिक्षक महदे बहुत प्यार एवं अच्छे से पाट के कठिन सवालों को समधान कर रहे थे। आसान तरीका अपना कर बच्चों के समस्या का निवारन कर रहे थे। कहने कार थे कि मुल्यांकन भैवित तरीका पर नहीं क करने तथपाट के पढ़ कर आने के लिए कहा गये। यदि ये कर रहे हो चुका फिर उद्देश के प्राप्ती हुई की नहीं हुई। सिक्षक जो इस पाट को पढ़ाने से पहले जो उद्देश की प्राप्ती करवाना चाहते थे बच्चों को क्या उसका प्राप्ती इसमें जालने शिक्षक ने अपनी तरब से जो है पूरी मेहनत की जिसके कारण जो है बच्चे में काफी जो है अलग सा महाल बन गया बच्चों में आरंबिक जो रूप था लक्ष की प्राप्ति हो शुकी थी क्योंकि बच्चे में जो है पाट पढ़ने के बाद जो है बहु उप्चरात्मक सिक्षन का अवलोकन और यहां लास्ट में कहने का आर्थ है कि आम तोर पर बच्चों को अंग्रेजी पढ़ने में मन नहीं लगता है वे इस एक कठिन विशाय के रूप में देखते हैं बच्चे अंग्रेजी के सब्दों पर ध्यान ना देकर किवल कहानी पर ध्यान दे रहे थे शिक्षक को यह पता था कि इसलिए अंग्रेजी के सब्दों को सरो लर्थों में पर्योग कर रहे थे ताकि बच्चे के समझ सके और कोई तकलिफ ना हो इसलिए हम कह सकते हैं कि वर्ग कच्छ में शिक्षक उप्चरात्मक सिक्षन पर भी ध्यान दे वन डेकुलेट किया हुआ है विद्याले का नाम सिक्षिका का नाम वर्ग चक्र मतले यहां पर हुआ अगया दिरांग और भी सै यह हो चुका है आप देखे वही पॉइंट मैं आप पढ़ूंगा नहीं आप देख लेंगे आप पहुच करके वीडियो को देख लेंगे यह आप समझ गया उपर मैंने अभी आपको बताया प्रस्ण और टिपनी देखे यहां आप एक नाय मिल गया कि सिक्षक ने पाठ में सम्मांदित प्रस्ण किये कुछ छात्रों ने उतर देए उस उक्ता दिखाए दे रहे थे प्रस्ण और टिपनी हो गया गिडिक आरे फिर बढ़े भी उचित है यह समझ गया फिर देखिया अवलोकन टू में देखिये आपको क्या किया गया ठीक उसी प्रकार दिनांग पिस है चोकर कच्छा प्रकरन और अवधी यह हो गया नाम यह चोड़ दिया है कुछ बचों ने थोड़ा गलत किया लेकिन फिर भी ठीक है य शिक्षक ने गच्छा में ठीक समय पर परव्यस किया सरोपरथम स्यामपट पर सुचना अंक किया छात्रों का पूरवग्यान का अवलोकन किया शिक्षक की भासा सूध वए पस्ट थी एक-एक पॉइंट में जो है किया गया है लेकिन आपको एसा नहीं करना आपको मेंटर से पूछ लेना है सरल उधारन देकर जो है छात्रों को संधाया गया बच्चों से प्रकरन संबंधित प्रस्ण पूछे गया बच्चों को सक्रात्मक पुनन बरलन पर जो है बल दिया गया सिक्षिका ने बच्चों को गिरी काड़े दिया कच्छा में जाने से पहले से आमपट कुछ साप किया गया यह क्या हो गया देखिए आपका अवलोकन है इवी जो है मौकरी का अवलोकन है यहाँ देखिए तीसरा अवलोकन ठीक उसी प्रकार है आपस में आपको ठकराते हुए मिलेंगे तो आप ज्यादा इधर उदर की बात नहीं सुचेंगे बस आप अपने काम करेंगे और यहीं पर द्यान देंगे छातर की रियासिल, सिक्षक की रियासिल देख लिए आगे उपर आला ही पॉइंट ग्रीकारे और मुल्यांकन लगता है कि यही जो है सेम सेम पॉइंट सभी लोग लिखे हैं ग्रीकारे और मुल्यांकन इस तरह से जो है आप मौकिक अवलोकन और जो आपका फॉर्मेट अवलोकन है यह कर सकते हैं अगर आपको college में format नहीं दिया गया है आप किसी परारगी टेंसर नहीं लेंगे असान से जो है भासा में आप लिखेंगे तो आशा करता हूँ कि आपको यह जो doubt था clear हो गया होगा तो आप इस वीडियो को like करेंगे, share करेंगे, subscribe करेंगे थाइंगे सो मच जय हिन जय वारत तो मिलते हैं एनेक स्टूडियो में तब तक के लिए धन्यवाद थाइंगे सो मच जय हिन जय वारत